तो Kaise hain aap Sab? आप सभी का वेलकम है आज की इस वीडियो के अंदर। और आज हम बात करेंगे क्या सिचुएशन चल रही है। आज है फ्राइडे और फ्राइडे मॉर्निंग को क्या हाल चल रहा है crypto market का, और साथ के साथ बात करेंगे इम्पोर्टेंट अपडेट्स के बारे में भी। लेकिन उससे पहले आप सभी को very good morning. I hope आप सब अच्छे होंगे और मज़े में होंगे। और crypto market भी अगर हम देखें तो जो सिचुएशन चल रही है तीन दिन से, अगर आप देखोगे सोलह हज़ार पाँच सौ, छः सौ, है ना, चार सौ से लेके सात सौ तक की जो रेंज है वो चल रही है bitcoin की। अभी भी sixteen thousand four hundred and ninety eight पे चल रहा है और पिछले चौबीस घंटे में एक परसेंट प्राइस डाउन हुआ है bitcoin का, है ना। मतलब लेवल्स जो है सोलह हज़ार चार सौ, पाँच सौ भी अटक गए हैं। अब पॉसिबिलिटीज़ हैं कि अगर यहाँ से कोई बैड न्यूज़ नहीं आती है, कुछ भी बैड न्यूज़ आ गई, क्योंकि बैड न्यूज़ के ऊपर सबसे पहले रिएक्ट कर देगा मार्केट, है ना। अगर बैड न्यूज़ आती है कुछ ऐसी तो मार्केट नीचे भी जा सकता है। न्यूज़ बहुत ज़रूरी है मार्केट के अंदर। और अगर गुड न्यूज़ आती है, दिसंबर में सीपीआई डेटा, साथ के साथ एफओएमसी की मीटिंग, फेड की मीटिंग, है ना, इंटरेस्ट रेट वाली, तो दिसंबर का मंथ अगर उस टाइम पे भी इंटरेस्ट रेट को कम किया, सीपीआई डेटा दिसंबर मंथ के अंदर जो आने वाला है वो कम आया, तो दिसंबर मंथ भी अच्छा हो सकता है, है ना। इसके अलावा अगर हम बाकी ऑल्ट कॉइन्स की बात कर लें, इथीरियम की बात कर लें, तो अट्ठारह सौ इलेवन एटी फाइव डॉलर पे जो है इथीरियम के प्राइस चल रहे हैं इस टाइम पे, वन परसेंट ये भी डाउन है, है ना। इसके साथ साथ बाकी ऑल्ट कॉइन्स की बात कर लें, B N B two ninety eight वही थ्री हंड्रेड डॉलर पे जो लेवल्स आ गए थे मार्केट के bitcoin के साथ साथ वहीं पे चल रहे हैं, ज़्यादा कोई डाउनफॉल नहीं आया अभी। ज़ीरो पॉइंट थर्टी नाइन पे एक्स आर पी ट्रिपल है, आठ नंबर पे फिर से डॉज कॉइन आ चुका है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो एट वन के साथ। कार्डानो ज़ीरो पॉइंट थर्टी डॉलर पे और सीधा आ चुका है नौ नंबर पे। कार्डानो के प्राइस ड्रॉप हो रहे हैं और आगे हो सकते हैं। अगर हम मार्केट में एक बॉटम bitcoin का लगता हुआ देखेंगे तो मुझे लगता है कार्डानो के जो प्राइस हैं वो ड्रॉप हो सकते हैं और टॉप टेन से ही बाहर हो सकता है। तो ये हाल है ऑल्ट कॉइन्स के। अगर हम देखें यहाँ पे बाकी कॉइन्स की, पॉलीगॉन मैटिक दस नंबर पे है, ग्यारह पे पोलका डॉट है, तेरह पे लाइट कॉइन चल रहा है, सेवेंटी सेवन डॉलर के साथ बना हुआ है लाइट कॉइन। और सोलाना चल रही है फोर्टीन डॉलर के ऊपर। शिबा इनू zero point five time zero eight nine three eight के लेवल आ चुके हैं। तो मार्केट में ये कुछ अभी हाल हैं और मार्केट थोड़ा जो है स्टेबल लग रहा है bitcoin के साथ साथ, है ना। अगर बैड न्यूज़ आई तो मार्केट नीचे भी जा सकता है और अगर सब चीज़ें ठीक रहती हैं, ट्रैक पे रहती हैं, गुड न्यूज़ आती है तो मार्केट ऊपर भी जा सकता है। बाकी अपडेट आपको हमारे Telegram Channel पे मिलती रहेंगी। अगर आपने Telegram Channel को ज्वाइन नहीं किया, लिंक है डिस्क्रिप्शन में, ज्वाइन ज़रूर कर लेना।
नेक्स्ट अपडेट बड़ी ज़रूरी अपडेट है और यहाँ पे है low cap coin Nano shoot up 170 percent in just 30 minutes. आपने देखा होगा एक्सएनओ कॉइन को पूरा पूरा 200 परसेंट तक जो है यहाँ पे प्राइस बढ़ गया। और ये क्या हो रहा है, मतलब अगर आप देखो लो कैप जो crypto coins हैं, लो कैप, अगर मार्केट से आपको पैसा कमाना है, मार्केट से अच्छा पैसा कमाना चाहते हो, सोनम जैसा आपको कॉइन चाहिए जो 6000 परसेंट पंप कर गया, तो इन कॉइन्स के मार्केट कैप ज़्यादा नहीं थे, सबसे पहली चीज़। इसीलिए लो कैप कॉइन्स और जो पोटेंशियल रखते हैं उन कॉइन्स पे आपको फोकस करना पड़ेगा। सिर्फ टॉप हंड्रेड में नहीं रहना है, टॉप टू हंड्रेड में भी, थ्री हंड्रेड में भी, फाइव हंड्रेड में भी हमको जो है अपना वो कहते हैं ना सर्च अभियान वो चलाना है। और बाकी हम हैं जो भी हमारी नज़र में जो कॉइन आएगा जिसके अंदर पोटेंशियल हमको दिखेगा हम आपके साथ ज़रूर शेयर करते हैं, है ना। और अगर आप देखो low cap crypto coins ही आपको अच्छा प्रॉफिट बना सकते हैं जिनके अंदर पैसा है ही नहीं। मतलब यूँ समझ लो कि नेक्स्ट बुल सीजन शुरू होगा तो उनके अंदर अच्छा खासा पैसा आ सकता है और अच्छा खासा प्रॉफिट, अच्छा से भी अच्छा profit low cap crypto coins दे सकते हैं। क्यों? क्योंकि उनका मार्केट कैप बढ़ सकता है और जिनका मार्केट कैप अभी है ही नहीं, बहुत कम है, तो उनका अगर मार्केट कैप बढ़ेगा, अच्छा खासा बढ़ेगा, तो वो पंप भी बढ़िया वाला करेंगे, है ना। इसीलिए अगर आपको मार्केट से रियलिटी बता रहा हूँ मैं आपको, लो कैप crypto coins को पकड़ना पड़ेगा और ऐसे ऐसे कॉइन्स को पकड़ना पड़ेगा जो पंप कर सकते हैं। अब एक्सएनओ की बात कर लें, नैनो कॉइन की, तो सीधा 170% पंप आ गया 30 मिनट के अंदर, है ना। तो को कोइंसिडेंस नहीं था इसका pump, Nano one hundred and seventy percent pump is no coincidence. तो जितने भी आप देख रहे हो पंप जिनके अंदर पैसा लगा ही नहीं हुआ था, बहुत कम पैसा था, है ना, पैसा था लेकिन इतना नहीं था जितने आज आप टॉप के कॉइन देख रहे हो, मिलियन डॉलर लगे हुए हैं, बिलियन डॉलर लगे हुए हैं, है ना। तो जिनमें पैसा नहीं है और जिनमें पैसा आ सकता है फ्यूचर में अच्छे वाला, मतलब उनका मार्केट कैप बढ़ सकता है। ऐसे कॉइन जिनमें millions of dollar, billions of dollar आ सकते हैं आने वाले टाइम में, तो डेफिनेटली उनमें इन्वेस्ट करना मुझे लगता है काफ़ी अच्छा रहेगा crypto market के अंदर। लेकिन crypto market एक बहुत रिस्की मार्केट है, ठीक है। आप किसी भी कॉइन में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, हमेशा अपनी जो रिसर्च है वो ज़रूर करें और सही कॉइन को पकड़ना भी ज़रूरी है, ठीक है। बहुत सारे ऐसे स्कैम कॉइन्स भी होते हैं, तो उनको या उनसे बच के रहें। आप टॉप वन थाउजेंड पे भी फोकस कर लोगे ना, मैं नहीं कहता बीस हज़ार इक्कीस हज़ार cryptocurrency है, ठीक है, बीस इक्कीस में आपको जाना है जा सकते हो, जो आपकी फेवरेट है आप उनको पकड़ सकते हो। लेकिन टॉप एक हज़ार crypto करेंसीज, ये एक ऐसी cryptocurrency है एक हज़ार टॉप की जो पीछे चल रही हैं, वो आगे आ सकती हैं, जिनमें पैसा ना के बराबर लगा हुआ है उनमें पैसा अच्छा खासा आ सकता है।
तभी आप जो है अच्छी वेल्थ बना सकते हो low cap crypto coins में पैसा लगा के, है ना। और ये आप रिजल्ट देख भी रहे हो, low cap crypto coins कैसे पंप कर रहे हैं एक झटके में, सौ परसेंट, दो सौ परसेंट, पाँच सौ परसेंट, है ना। अब सोनम कॉइन की देख लो, कुछ भी नहीं था उसके अंदर, एकदम से छः हज़ार परसेंट जो है पंप आ गया। तो ऐसे कॉइन्स मार्केट में भरे पड़े हैं, बस ढूंढने की ज़रूरत है और ढूंढने के लिए हम हैं। तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लेना, कोई अपडेट मिस नहीं होगा। और Telegram Channel का लिंक है डिस्क्रिप्शन में, उसको भी ज्वाइन कर लेना, वहाँ भी कोई अपडेट मिस नहीं होगा आपसे। नेक्स्ट अपडेट है bitcoin को लेके। आपको पता है bitcoin नंबर वन किंग है crypto market का, और bitcoin is still worth more than Samsung, Bank of America, Facebook and Coca Cola. इन सबसे भी bitcoin अभी जो है बहुत बड़ा है। With the ongoing crypto market downturn, Bitcoin has shed a lot of weight. मतलब जहां ट्रिलियंस ऑफ डॉलर bitcoin में लगे हुए थे, आज ठीक है बिलियंस ऑफ डॉलर्स में आ चुका है, नो डाउट। लेकिन coin market cap data shows that Bitcoin current market cap is nearly 75% lower than 2021 value of 1.26 trillion. जो मार्केट कैप bitcoin का 1.26 ट्रिलियन डॉलर पे पहुंच गया था, वह आज 318 बिलियन डॉलर के अराउंड है, ठीक है। नो डाउट बहुत कम हुआ है मार्केट कैप, पूरा पूरा वन ट्रिलियन डॉलर चला गया। लेकिन bitcoin आज भी इन सब कंपनी से बड़ा है। अगर आप देखो Samsung with it with its market capitalization of 310 billion dollar, 318 bitcoin, 310 Samsung. इसके अलावा बैंक ऑफ अमेरिका की बात कर लें, 301 बिलियन डॉलर का है। और इसके अलावा अगर आप बाकी कंपनीज की बात करेंगे, फेसबुक 296, सेवन बिलियन डॉलर। और जो Coca Cola है, अगर आप देखो world most recognizable brand is also worth significantly less than Bitcoin at a total current value 270 billion dollar. तो bitcoin के आगे अभी आप देखो यहाँ पे Bank of America, Bank of America का मार्केट कैप भी 301 बिलियन डॉलर का है। तो सबसे बड़ा है इस टाइम पे bitcoin, पूरी टक्कर देता है, Samsung को देता है, जो इतनी बड़ी कंपनी है। Bank of America, Facebook and Coca Cola, इन सब के मार्केट कैप bitcoin से आज कम है। और ये बताता है कि क्या पावर है crypto की, है ना। तो अभी कुछ दिन पहले बेबी डॉजकॉइन ने अनाउंस किया था अपना बर्न फीचर स्वैप के लिए, है ना। स्वैप के ज़रिए कुछ भी स्वैप होगा, मतलब कोई भी स्वैप होगी उसके ज़रिए कुछ ना कुछ बेबी डॉजकॉइन बर्न होंगे। लेकिन इन्होंने ये भी अनाउंस किया था, एक प्रपोजल भी रखा था कि बेबी डॉजकॉइन की जो मंथली बर्निंग हो रही थी वो अगर चाहते हैं तो बहुत सारे लोगों ने वोट किया और येस में वोट आए, है ना। तो बर्न प्रपोजल पास हो चुका है और बर्न इनकमिंग ऑन दिसंबर फर्स्ट। तो वही सिलसिला फिर से चलने वाला है, हर मंथ की स्टार्टिंग में बेबी डॉजकॉइन बर्न होगा। From swap buy back and burn Plus DeFi token volume burn. तो मतलब अब जो है बेबी डॉज कॉइन की बर्निंग का जो प्रोसेस है वो फिर से चलने वाला है एक दिसंबर से, और एक दिसंबर को यहाँ पे फिर से टोकन्स जो हैं बर्न होने वाले हैं। और ये ज़रूरी भी है क्योंकि बेबी डॉज कॉइन बहुत ज़्यादा सप्लाई रखता है, अभी भी 220 क्वाड्रिलियन अभी भी सप्लाई है, 200 क्वाड्रिलियन के अराउंड जो है बर्न हो चुकी है। लेकिन अगर यहाँ से हर मंथ बर्निंग होती है बेबी डॉज कॉइन की तो अच्छी बात है, जितना सप्लाई कम होगी उतना बेटर है, है ना। तो कहीं ना कहीं बेबी डॉज कॉइन खुश करने वाला है हर महीने की शुरुआत में बर्निंग के साथ। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं कुछ नेक्सो के ट्रांजैक्शंस के बारे में। In the past ten hour Nexo address has transfer total of 15,498 Ethereum, जिसकी वैल्यू 18.5 मिलियन डॉलर की है। 15,400 इथीरियम जो है, 400-500 इथीरियम यहाँ पे ट्रांसफ़र किए नेक्सो एड्रेस ने, और ऑफ विच 7,959 इथीरियम जिसकी वैल्यू 9.5 मिलियन डॉलर की has been transfer to Binance, जिसमें से 7,900 इथीरियम गए हैं Binance के ऊपर। और नेक्सो का जो ये एड्रेस है अभी भी स्टिल होल्ड करता है कितने 84,000 इथीरियम, जिसकी वैल्यू 100 मिलियन डॉलर्स की है। तो इथीरियम को लेके काफ़ी ज़्यादा ट्रांजैक्शंस हो रहे हैं। विटालिक बुटेरियन ने भी कल 40,000 इथीरियम ट्रांसफ़र किए, है ना। वो तो खैर करता धरता है, वो कुछ भी कर सकते हैं अपने इथीरियम के साथ। लेकिन नेक्सो की अगर हम बात कर लें तो काफ़ी बड़ी क्वांटिटी में इथीरियम इधर से उधर किए हैं नेक्सो ने, और ये कुछ ट्रांजैक्शन की डिटेल्स भी आपको देखने को मिल जाएंगी, है ना। यहाँ पे आप देख सकते हो कितने कितने इथीरियम गए हैं। तो जी हाँ, आज है black Friday, black Friday sale लगी हुई है सब जगह, लेकिन ब्लैक फ्राइडे इज टुमारो. और यहाँ पे जो है bitcoin is already 76% off. मतलब अगर आप देखोगे bitcoin ऑलरेडी सिक्सटी, 76% ऑफ चल रहा है, डिस्काउंट दे रहा है आपको, है ना। तो इस सेल का बेनिफिट आप उठा सकते हैं, है ना, ब्लैक फ्राइडे सेल का। नेक्स्ट अपडेट है यहाँ पे इथीरियम वेल साइतामा को लेके। इस, इस वेल का नाम साइतामा है, ठीक है। साइतामा कॉइन मत समझ लेना कि साइतामा कॉइन ने, साइतामा कम्युनिटी ने यहाँ पे जो है एलडीओ को खरीद लिया, नहीं, साइतामा वेल है। और two point one million L D O फिर से लिडो डाओ को यहाँ पे खरीदा इस बड़ी वेल ने, और जिसकी वैल्यू 2.4 मिलियन डॉलर की है, मतलब 21 लाख LDO Lido finance Lido DAO जो है उसको खरीद लिया इस इथीरियम वेल साइतामा ने, और बड़ा ट्रांजैक्शन किया एलडीओ को लेके। तो थोड़ा सा एलडीओ पे भी फोकस करें, ठीक है। और इसकी जो रैंक आती है वो 94 के ऊपर आती है। तो आज की इस वीडियो करते हैं यहीं पे एंड आई होप इस वीडियो में आप सारी अपडेट समझ गए होंगे। वीडियो पसंद आया लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। कोई क्वेश्चन कोई सवाल है पूछ सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम Twitter के लिंक है, वहाँ भी ज्वाइन कर लेना, कोई अपडेट मिस नहीं होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप किसी भी crypto में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो हमेशा अपनी रिसर्च करें, वो बेहद ज़रूरी होती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।